स्वागते जी सारंदा, स्टूडेंट जले खास ऑप्शन्स असी हमेशा ही ना वीडियो जे जरीए सांजी कार दियां ताकि आज दे समय विच जिते स्टूडेंट थोड़ा कन्फ्यूज है कि साडली हुन केडी ऑप्शन चंगी हो साग दिया है साडी स्टडी भी अच्छी होवे ही उस तो बाद लॉंग टम भी सानू कुछ चंगे बैनिफिट जरूर मिल सेकंड तो आज आपा गल फ्रांस और पैरिस देविच केडी है जिया युनिवर्सिटी जेविच तो आनू वदिया चांसेज मिल सागदेने चंगी एजुकेशन द जो जमें के इसी सारह ही जान दिया नविगेटर्स ओवर्सीज कंपनी और मैम दा जो एक्सपीरियंस तकरिबन साइठ हाई साला दा एक्सपीरियंस और टेर सारे स्टूडेंट्स नूँ वदिया गाइडेंस दिती गई है इना साला दे वीच और बहुत सारे स्टूडेंस अपना फ्यूचर ब्राइट वी किता है इना दी सला मान के सो मैं आच दा टाइम जी में असी देख रहे हैं जिस तरीके नाल बाकी कंट्री जे रूल्स अपडेट हुंदे जा रहे ने स्टूडेंट थोड़े कंफ्यूज और डरे होए जरूर नजर आ रहे ने क्योंकि कु अपना प्राइट वी किती है ता अपा पैरिज दी वीच गल कर देयां था कुछ जेहीं आप्शन जरूर जो तुसी रिसर्च करके स्टूडेंट जलेई पूरी स्टडी किती है चीजां जरूर गाइड करो स्टूडेंट नों के आज दे डैमिच होर केडियां चंगी आप् दे एक्जाम होन वाले है बच्चा ए सोच रहे है जामा किते एस्ट्रेलिया वीजा काट दे रहे है या फिर उन्होंनों प्रोफाइल बहुत अच्छी चाहे दिया है जेड़ा की नॉन मेडिकल दा स्टूडेंट हो ए परसंट ए बहुत अच्छी हो ए फंड्स बहुत अच परस्पेक्टर किस चीज नाल बन दा है और सारी चीजां मदे नजार रख दे वासे कांसलिंग कर दे आज काम कर दे हो ए मनू 27 यहर्स हो गई है पूरी एक जनरेशन निकल गई है और तो वीक साल पहले जड़े बच्चे में पेज़े पच्ची साल पहले एनने के अच्छे लाइफ चे सैटल्ड है कि उनना दे बच्चे खिला आके आए उसी और कई साल पहले हुंते हो बच्चे भी बड़े हो गए उनना दे तो एक जनरेशन लग दी है उनने तजर बेवास्ते हो एक स्टूडेंट ज़के अंदा मैडम तु तो अड़ा जेड़ा स्टैपिंग स्टोन गल्थ हो गया तो सारी जिंदगी तुसी गल्थ सब्जेक्ट लाएके गल्थ कंट्री चूज करके फिर तो अनू केरियर दे विच प्रॉब्लम और सारी जिंदगी दे तक्के खाने है बेटर है तुसी तीन चार पांच केंटे द होन में यह बच्चे जड़े हां कंफ्यूज होय है उना दे वास्ते योरप दी बहुत अच्छी ऑप्शन्स है जिना दे विच अपां एक गल करते हैं फ्रांस दी बेस्ट कॉलेजिज जड़े वर्ड दे रैंकिंग यूनिवर्स्टीज फीस अफोडेबल बच्चा अप्टेमबर वास्ते एक में डेडलाइन है कुछ कॉलेजिज दी कुछ दी एक अपरल सीगी ठीक है वोन यह डेडलाइन साड़े को लिक बड़ा तंग कर दी है तो बच्चे नो यह चाहिए हां कुछ कॉलेजिज दे थोड़े जे रोलिंग इंटेक भी है जेड़े कॉले अपरस्ट लेना चांदे yolk तोसी था चीढ़ें से जोड़ेना уст कॉर्सि और दे चाहिए होन असी फरांस कि ह्योग प्रेल हसा प्रें पहल देरे तिसी देखो ओं यह डिंडिया की और पाल दील है ओ जिडिया Dee फ्रांस देनाल हो यह कॉस्मेटिक ता कोई बैस्ट चको उस सारा फ्रांस तो आंता है अनिक अच्छी कंट्री है Master's in International Trade इस सारी चीजां जड़ी है International Trade देना रिलेटीड है Master's in Finance then Master's in Supply Chain Management Master's in Marketing चारो कोर्स बहुत होने है fees 15 मिनने दे कोर्स दी खाली साथ दे नो लग खरो पिया और 6 मिनने दी fees मतलब सवाक चार साथ के नियुज तुसी पोने 5 लग रुपिया fees दे के अथों जा सकते हो funds जड़े है 8-10-12 लग रुपिया तुसी बैंक चे दिखाना है statement, Europe दे थाम रूल है statement तो अड़ी छे मिनने परानी होने चाहिदी यहने की फंड चे मिनने पराने statement चे मिनने पराने होने चाहिदी student दे तो अड़ी के important point है अनिक कट फीज दे विच तुसी जड़ा तुसी देखो साथ दे नो लग दे विच पंदरा मिनने दा कोर्स that means 7-7-7 लग रुपिया साल दा और पंदरा मिनने दा total course है और तुसी अद्धी फीज दे के जा सकते हो funds जड़े कट तो कट दिखाने कोई ITR नहीं लंबी चोड़ी दिखाने कोई कुछ नहीं प्रूफ नहीं दिखाने तो अड़ा जड़ा ज़े कोर्स अच्छा होएगा तो अड़ी जड़ी इंटरनेशनल लेवल ते जवाब होएगी और तो अनों सैटलमेंट दी कोई प्रॉब्लम ने, पैकेज दी कोई प्रॉब्लम ने देन कुछ और इंस्टीचूर्स हैं उना दे विच की है MSC, Data Management, Cyber Security, Sustainable Energy होन तो सी देखो हो एक ओर्सेस किन्ने अच्छे है है सारे टेकनोलोजी ते रिलेटेड कोर्सेस है पहले अपा बिजनस तो रिलेटेड दखाया है जड़े इंटरनेशनल ट्रेड, इंटरनेशनल रिलेशन, सप्लाई जेन मैनेजमेंट होन साइबर सक्योर्टी, डाटा मैनेजमेंट, सस्टेनेबल एनरजी, इंजिनेरिंग डिलेटेड अच्छा यह भी 10 लग देखो, सटे नो लग दे से यह 10 लग देखो तो सी पांचलाग रुपया देखे, अपना तुसी करा सक देखो होन तुसी यह देख देओ कि इना देविचे, मास्टर्स दवस्टी 65% परसेंटेज ओवराल चाहिए दिया जड़े अकैडमिक डेक्यूमेंट्स, आयल्स अनों कोई जरूरत नहीं है और इंग्लिश देविचे ज़े 75% होनगे ते सब कुछ वेवाफ है फीस M.S.C. and M.B.A. दी में तो नुदासी देती है डाउन पेमेंट पैम्तिसो यूरो तुसी खाली देके अपना वीजा प्रोसेस कर सकते है और बाकी फीस वीजा दे बाद जाएगी वो स्टडी वर्क परमेट अलाओड है वन प्लस वन ते टू यर्स मिनिममम तो नू मिल दे ही मिल दे ओदे उपर अगे डिपेंड करदा है कि तो नू जॉब मिल गई ओदे वाद उसी किनना लेना है यूरप दा थाम रूल है पंज साल काम करो और तोसी पी आद ले सकते हो कोई मिनिममम इंकम उनकम वाला कोई चक्का नहीं है हून जब बच्चे ने अपनी कोई टेकनोलोजी दा करने है या बिजनस तो रिलेटेड करने है तो फ्रांस तो वदिया तड़कोल एननी अच्छी आप्शन कोई नहीं है जिदे विच ना कोई ब्लॉक एकाउंट है ना कोई बहुत लंबा चोड़ा तीच आली लाखर पे फांड पिखाने है छोटी जी एक पेमिंट काने है और इनने बड़े कंट्री चे तुसी चोन कर सकते हो अपने जानदा मेडियम आफ इंस्ट्रक्शन इंग्लीश होगी तो अनुए भी डरनी है कि फ्रेंच करके ही जाना है हां फ्रेंच तुसी अडिशनल वैसे ही करना चांद है क्योंकि जड़ी कंट्री चोड़ी लेंग्वे सिखोगे तो अनुफाइदा बिलकुल बिलकुल देखो मैंने तो अनुए टेर सारी चंगिया ऑप्शन ज़रूर दसिया ने और अच्छे कोर्सिज ने जिस दिन आल तो अनुफिचर विच हो चंगिया ऑपर्चोनिटी ज़रूर मिलन वालिया ने डिटेल विच अगर तुसी होर समझना चाहो फो फ्रांस बारे पारिस बारे ता जरूर तुसी जड़ा नंबर डिस्प्ले है नविगेटर्स ओवरसीज है तो पर कॉल करके तुसी पूरी इंफोर्मेशन ले साग देओ चंगा होवेगा जगर तुसी नविगेटर्स ओवर यह options ने जिज़े नाल आपने future नो ब्राइट कर सादेने तो अगो भी इसी से तुरा नाल ओर इंफोर्मेटी वीडियोज लेके आंदे रहांगे फिल्हाल ले दियो जी जाज़त थेंक यू सो मज थेंक यू